गुड मॉर्निंग दोस्तों, क्या हाल चाल? आई होप आप सभी ठीक होंगे, ठीक ही रहना। तो जैसा आप जानते हैं, कल मैंने अपना फ़र्स्ट ब्लॉग डाला तो मुझे बहुत टेंशन लग फील हो रहा था कि कैसा बना होगा, लेकिन नहीं अच्छा ही रिस्पॉन्स मिल रहा है यूट्यूब से, बहुत प्यार मिल रहा है आपका, ऐसे ही प्यार देते रहना। और आज देख रहे होंगे आप मेरा हेयर स्टाइल कटिंग तो कल हम सैलून गए थे, कटिंग वटिंग कराई, फिर सुबह उठे, अंधेरा हो गया था रात को, फिर सुबह उठे, नहाए धोए, फ्रेश हुए, खाना वाना खा के बैठे ही थे कि घर वाले बोलते ऐसे बोर होना है आपने तो बकरियाँ लेके जाओ। तो आज हम आए हैं बकरियाँ लेके जंगल को। तो हे दोस्तों, जैसा पेड़ के नीचे बैठे हुए थे, लेकिन नहीं है, बोलते घर जाना है तो घर चल पड़े हैं। देख सकते हैं आप पीछे मेरी गैंग बकरियों की आ रही है। मैंने शायद आपको इंट्रोड्यूस नहीं करवाया होगा इनसे, तो मैं आपको इन, इनसे इंट्रोड्यूस करवा देता हूँ। तो चलिए मैं इन सभी के आपको नाम बताता हूँ। तो देख सकते हैं ये मेरी सबसे बड़ी बकरी है, इसका नाम है कुकनो और इसका बच्चा है, बहुत मस्ती में लग रहा है आज, इसका नाम है पोडा। और पीछे से आ रही है एक और काली जैसी, इसका नाम है काली, नाम सोचा नहीं काली रखा है। ये है लाल वाली, तो इसका नाम लाली रखा हुआ है। और वो जो पीछे आ रही सबसे छोटी, इसका नाम है चिकनो। और हम वो आ रहे हैं हमारे पहाड़ी भाई, और हम चले हुए हैं घर। बाकी देखते हैं क्या होता है अब। तो है दोस्तों, हम जाए हैं घर, बकरियां, बकरियों को बांध दिया है घर। तो ऊपर हमारे भाई भी गए हैं बकरियां लेके, और वो बोल रहे थे कि मैं अकेला बोर हो जाऊंगा कि अकेला बोर हो जाऊंगा कि तुम आ जाओ साथ मेरे। तो हम अब बकरियां छोड़ के उनके पास जा रहे हैं। उनकी भी बहुत बकरियां हैं, तो उनकी बकरियों के भी से भी मिलाते हैं आपको। तो चलिए चलते हैं। तो दोस्तों हम आए, पहुंच गए हैं ऊपर। तो आ, आर पार देखा तो भाई हमारे दिख नहीं रहे थे जंगलों में, पता नहीं कहाँ कहाँ चले गए थे। तो अब फाइनली वो मिल चुके हैं। यहाँ पेड़ के ऊपर चढ़े हुए थे, पहले हमें दिखे नहीं, तो अब यहाँ पेड़ के ऊपर चढ़े हुए इन्होंने आवाज़ लगाई तो हम इनके पास पहुँचे हैं अभी। और इनको ऐसे बुजुर्ग लोग जंगलों का राजा भी बोलते हैं, क्योंकि ऐसा कोई पेड़, ऐसा कोई जड़ी बूटी नहीं है जिसके बारे में ये नहीं जानते। तो हम आपको उनसे उनका परिचय कराते हैं आपसे। तो दोस्तों, वहाँ पर नीचे हमारे भाई बैठे हुए हैं, उनको टाइम लगेगा ऊपर आने आने में तो आपको उनसे अब अभी नहीं मिला सकते। तो फ़िलहाल आप सामने का नज़ारा से देख सकते हैं, धूप लगी हुई है आज। और सबसे अच्छी बात यह है मतलब आज बादल नहीं है, देख सकते हैं, एक भी बादल नहीं दिखाई दे रहा है आज, धूप लगी हुई है, सूर्य देवता बहुत चमके हुए हैं आज। और सोने पे सुहागा तब होता जब गर्म धूप के साथ ठंडी ठंडी हवा चले तो फिर उसके साथ तो फिर धूप का मज़ा ही अलग हो जाता है। और हाँ दोस्तों तो अभी कुछ देर पहले ही मेरे भाई, यानी ज्वाली से है मेरे भाई, उनका फ़ोन आया था। उन्होंने हमें अपने घर इनवाइट किया, बोलते हमारे घर कल नौड़ा है, जैसे गद्दी कल्चर में शिव विवाह या शिव नौड़ा बोलते हैं उसे तो हम कल वहाँ जाएँगे, आपको वहाँ का नज़ारा या ब्लॉग दिखाएँगे। तो तो तब तक के लिए वीडियो एंजॉय कीजिए, अगर अच्छी लगे तो like, share, comment and subscribe to my channel. Bye.